मुझे रिलीजन समझ में नहीं आता था।
एक एस्ट्रोलॉजर थे हमारे लाइफ में जिन्होंने कहा मेरे लाइफ में अरे इसको काल सर्प दोष है।
अरे ये कैसे संभव हो सकता है?
जिन जिन ने भी ये सत्य की खोज में एक पहला कदम उठाया था उनके लाइफ में भी एक एक विचार, ये एक इमोशन के थ्रू ही स्पार्क हुआ था कि वो जानना चाहते थे कि देयर इज़ समथिंग मोर.
जैसे पापा की तबीयत खराब थी तो जिसकी वजह से हम meditation में आए। एक तरीके का इनर टर्मोइल, Inner Shift सभी के लाइफ में होता है। वो किसी के लाइफ में आ, किसी की मृत्यु हो सकती है, किसी के करियर में एक चेंज होना हो सकता है।
जब मैंने ये सारे बुक्स पढ़ना शुरू किया, the first realization that I got was मैं जो अपने जीवन में जानती हूँ वो बहुत ही कम है और जो जानने के लिए वो बहुत ही ज़्यादा है।
केवल हम एज ह्यूमंस ही नहीं हैं, there are many species, many civilizations जो एग्जिस्ट करते हैं, हमारे आसपास एग्जिस्ट करते हैं और हमें सपोर्ट और गाइड करने के लिए हमेशा रहते हैं। बिग बैंग जैसे बाहर नहीं है, ये आपके अंदर हो रहा है। Astral travel, third eye, Akashic records, हर एक spiritual science जो कॉन्सेप्ट है उसके साथ आप ओपन अप हो जाते हैं। So much to be explored.
जो सत्य है, जो नित्य है, जिसको मैं देखना चाहती हूँ, जिसको अनुभव करना चाहती हूँ, अगर कोई मार्ग है, ये बाहर मुझे कुछ नहीं मिलेगा, मेरी मुझे मेरी अंतर यात्रा करनी ही है। जो मैं चूज़ करती हूँ अपने चॉइसेस में, अपने बिलीफ सिस्टम्स में, अपने एक्शंस में, अपने रिएक्शंस में, अपने भावनाओं में, अपने विचारों में, हर एक चीज़ जो मैं चुनती हूँ actually is affecting everything else.
अक्सर लोगों को लगता है Enlightenment यानी आत्मबोध एक ऐसी स्थिति है जहाँ पे सफरिंग होता ही नहीं है, जहाँ पे एक बंदा ट्रांस में होता होगा, एक आनंदित स्थिति में रहता होगा। आम आदमी के बीच थोड़ी ना रहता है ऐसा बंदा, एक हेलो रहता होगा उसके पीछे जैसे भगवानों का रहता है।
नमस्कार सभी को। आज के Kya Khayaal Hai के Episode में हम बात करने वाले हैं आत्मबोध की प्राप्ति आखिर होती क्या है, क्या ये सबके लिए मुमकिन है, क्या हम भी अपने जीवन में इसकी प्राप्ति कर सकते हैं, एंड क्यों हम एज यंगस्टर्स आज आपके सामने बैठकर इतनी बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं। Actually Amulya, if you think about it, हम इन शब्दों के बारे में आत्मबोध, Enlightenment, ये सारी बातें हमने ना बचपन में सुनी थी, ना ये हम इसके पीछे किसी क्वेस्ट में थे। तो हमारे स्कूल में बचपन से हम एक क्रिश्चियन स्कूल में थे, तो फ्राइडे सर्मन्स इन चर्च तो होता ही था। हम घर पर अगर कोई हिंदू फेस्टिवल सेलिब्रेट करते थे, वो लक्ष्मी पूजा होता था और गणेश चतुर्थी होता था, जहाँ पर हम सारी स्टोरीज़ के माध्यम से इन गॉड्स के बारे में सुनते थे। एंड ऑफ कोर्स हम एक टेक इट फॉर ग्रांटेड था कि इन सभी भगवानों के अराउंड जो एक एक अब हम जानते हैं कि वो ऑरा है, उनके उनके लाइफ में, उनके फेस में एक तेज होता था, जो पिक्चर रूपी में वो डिपिक्ट करना चाहते थे वो हेलो था।
और मिराक्युलस चीज़ें करते हैं जो आम आदमी नहीं कर सकता है, क्योंकि हाथों से कुछ निकालना या एक विभूति निकलना, ये सारे जो भगवान का जो क्या बोल सकते कैरेक्टरिस्टिक्स
या या गुरुओं का भी जो हमने जो एक एक बचपन से हमने देखा था, but this was not something, I mean that was understood कि ये भगवानों का चीज़ है या ये गुरु हैं जिन्होंने कुछ अचीव किया है या वो अलग है हमसे। एंड ऑफ कोर्स हमारा आई थिंक आध्यात्मिक जर्नी सबसे पहले शुरुआत हुआ था वो होम्योपैथिक डॉक्टर से, जो एक एस्ट्रोलॉजर थे हमारे लाइफ में, जिन्होंने कहा मेरे लाइफ में अरे इसको काल सर्प दोष है और इसको कुछ करना चाहिए। एंड ऑफ कोर्स मॉम ने बोला नहीं नहीं हमें इसको क्लियर करना है। एंड ऑफ कोर्स उस बिलीफ सिस्टम में, एंड हमारी फैमिली में नहीं, अक्सर मेजॉरिटी ऑफ पीपल उसी बिलीफ सिस्टम में है कि हमारे किसी दोष या कि किसी एस्ट्रोलॉजी के वजह से कुछ चीज़ है जिसकी वजह से हमारी लाइफ ठीक से चले ना चले, फ्यूचर को भी हम प्रेडिक्ट कर लेते हैं एंड फिर हम उसको ठीक करने के लिए कुछ ना कुछ करते रहते हैं। And of course that's how meditation या ये जो spirituality का जो एक पहला कदम था हमारे लाइफ में आया। And actually for me personally, जब आत्मबोध का अगर जो शब्द का मुझे रियल अंडरस्टैंडिंग हुआ था उस when I met Patri sir, because वो सबको अलग-अलग तरीके से बता रहे थे। वो सबको बोलते नहीं तुम्हें meditation करना चाहिए, तुम्हें you know स्वाध्याय बुक्स पढ़ना चाहिए। पर जब मुझे पत्री सर मिले और जब भी मैं मिलती थी, ऑफकोर्स आप लोग करते थे, मैं इतना नहीं करती थी, वो मुझे बस बोलते थे Alekhya बुक्स पढ़ो। एंड बुक्स भी कैसे बुक्स, नॉट spirituality के बुक्स, जो भी माइंड रिलेटेड के बुक्स थे। लाइक उन्होंने मुझे ट्रांजैक्शनल एनालिसिस के बारे में बताया था, games people play by Eric Berne के to understand psychology, like mind को कैसे हम समझ सकते हैं, वो वाले बुक्स सजेस्ट किए थे। सो ये बुक्स जो माइंड रिलेटेड थी, जब मैंने ये सारे बुक्स पढ़ना शुरू किया, the first realization that I got was जो मैं अपने आप को, अपने लाइक्स और डिसलाइक्स, मेरे पसंद और नापसंद चीज़ें, जो मुझे अच्छा लगता है, जो मुझे करना अच्छा लगता है, जिसको मैं अपने आप को जोड़ रही थी कि this is me, this is Alekhya. जब ये बुक्स पढ़ना शुरू किया, पहली बार I realize my life is much bigger than that. मैं जो अपने जीवन में जानती हूँ बहुत ही कम है और जो जानने के लिए वो बहुत ही ज़्यादा है। And that is what Patri sir के हिसाब से जो Enlightenment का जो पहला कदम है, इट इज़ दैट कि मैं सीख कर रही थी, मैं जानती भी नहीं थी कि मैं अपनी लाइफ में कुछ सीख कर रही थी, कि मेरे लाइफ में वो घटना घट गई कि ऑटोमेटिकली एक ऐसे सदगुरु आए जिन्होंने मुझे बस बताया झांक के देखो अपने आप के अंदर और देखो। And my first realization was कि इतना कुछ है जो मैं जानती ही नहीं हूँ। और मुझ मेरे अंदर से वो जो तमन्ना निकल के एक रियलाइजेशन आई कि I want to learn more, मैं जानना चाहती हूँ कि मेरे माइंड को क्या इन्फ्लुएंस करता है। That is the uninitiated mind, जो एक वर्ल्डली माइंड है जो समझता है कि मैं ही सब कुछ हूँ, मेरा लाइफ मेरे ही अराउंड ही ट्रांसफॉर्म करता है। अब मैंने रियलाइज़ किया there is something more in my life, and I think that's the first stage of enlightenment, right?
that is what actually enlightenment is. जब एक रियलाइजेशन आती है, realization is enlightenment before enlightenment, क्योंकि आपका एज सच ध्यान में नहीं आए थे आप, बट एक तरीके का इनर टर्मोइल, Inner Shift सभी के लाइफ में होता है। वो किसी के लाइफ में आ, किसी की मृत्यु हो सकती है, किसी के करियर में एक चेंज होना हो सकता है, किसी का इनर जैसे पापा की तबीयत ख़राब थी तो जिसकी वजह से हम meditation में आए, तो एक तरीके का एक सिचुएशन क्रिएट हो जाता है जहाँ पे आप एक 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 शिफ्ट लेने के लिए अपने आप को एक डायरेक्शन देते हैं। तो दैट इज़ एसेंशियली Enlightenment. तो मेरे साथ भी यही था कि एज ए चाइल्ड मेरे छोटे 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 थॉट प्रोसेसेस होते थे जो जिसके आंसर्स मुझे नहीं मिलते थे। द मेन वन वाज कि मुझे रिलीजन समझ में नहीं आता था। तो क्योंकि वो मेरे अंदर एक सीकर मेंटालिटी थी, क्योंकि मैं मैंने सीख किया, इवेंचुअली जब पहली बार वो एक्सपीरियंस मैंने महसूस किया तो वो शिफ्ट मेरे अंदर, वो एक Enlightenment स्थिति है मेरे लिए, एक रियलाइजेशन मेरे लिए कि मैं एक शरीर नहीं, मेरे अंदर एनर्जी नाड़ियाँ जो है वो फ्लो कर रही हैं। ये जो मेरा पहला रियलाइजेशन था pssm में आनापानासति करते हुए, तब मेरा एक ग्रेट रियलाइजेशन मेरे लिए था। सो या तो एवरी सभी के लाइफ में आता ही ऐसा सिचुएशन। ऐसा नहीं है कि ये केवल भगवानों को होता है, अम, ये ऐसा ऐसा नहीं है कि आपको सब कुछ छोड़ना पड़ता है। आपको अम, जो भी आपके घर में सिचुएशन होगी मे बी अच्छा नहीं होता होगा, या आपकी फैमिली में कोई भी नहीं है, मे बी आप अकेले हैं, हर एक पर्सन कहाँ पर भी क्यों ना हो वो Enlightenment को पाता ही है।
I think the first step, अगर हम जो भी हिस्ट्री um, में भी हम देखें, जिन जिन ने भी ये सत्य की खोज में एक पहला कदम उठाया था, उनके लाइफ में भी एक एक विचार, ये एक इमोशन के थ्रू ही स्पार्क हुआ था कि वो जानना चाहते थे कि देयर इज़ समथिंग मोर। अगर आपकी लाइफ में भी अगर कुछ हो रहा है, और हमने इतने सारे लोगों का देखा है, इतने सारे लोगों के अनुभव सुने हैं, संघर्ष हो या एक सीकिंग हो, जानने के लिए कि आखिर है क्या ज़िंदगी। That's the first step, right? And I think the second step is जब आप एक्चुअली उस पाथ पे आ जाते हो, सीख करते करते, और बहुत सारे सीकर्स अलग अलग माध्यम से, किसी संस्था के साथ जुड़ के, किसी गुरु के साथ जुड़ के, किसी भगवान के भक्ति में बहुत लीन होकर, अम, किसी बहुत सारे इंटेलेक्चुअल बुक्स पढ़ना शुरू कर दे, वो रिसर्च मोड में चले जाते जानने के लिए कि आखिर है क्या, what is the ultimate purpose. And जब वो फाइनली उस पाथ में आ जाते हैं जहाँ पर वो सीख करते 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 they realise an ultimate path, her road उसी रोड पे लीड करता है spirituality में। Enlightenment जो जो डिग्री हमें मिलती है spirituality के पथ पर चलते हुए, वो उसी डिग्री पर, वो इसी डिग्री को पाने के लिए जब वो meditation के पाथ में आता है, that is the second stage where is enlightenment proper. Because again personal experience, जब पहली बारी जब मैंने dhyan किया था, मुझे लगा था हाँ हाँ ठीक है, हो जाएगा, अच्छी बात है, तो मैंने भगवान को रिप्लेस कर दिया meditation के साथ, एक बिलीफ सिस्टम के साथ। And in this second stage actually in my own personal experience, dhyan करती थी, भगवान को रिप्लेस कर दिया dhyan के साथ, ओके dhyan अच्छी चीज़ है, करना चाहिए, पर जब dhyan करना छोड़ दिया था और तब मैंने बिफोर एंड आफ्टर खुद का एनालिसिस किया और रियलाइज़ किया या there is something that is missing, that is when मेरा सेकेंड Enlightenment का स्टेज हुआ। ये मैंने जाना कि मेरे जीवन में अगर सही मायने में इस अनसीन वर्ल्ड को, जो अदृश्य दुनिया है, जो जो सत्य है, जो नित्य है, जिसको मैं देखना चाहती हूँ, जिसको अनुभव करना चाहती हूँ, अगर कोई मार्ग है, ये बाहर मुझे कुछ नहीं मिलेगा, मेरी, मुझे मेरी अंतर यात्रा करनी ही है। And that is the second stage of enlightenment, right? कि बाहर से हम अंदर की ओर, we go from outer to inner, जो भी ब-, बाहरी इन्फ्लुएंसेस है उसके धीरे धीरे अंदर जाते हुए now we become the initiated mind. जो मुझे अभी तक लग रहा था मेरा माइंड अभी ये जो, जो चीज़ें मैंने देखी हैं, सुनी हैं, समझी है, उसी के ऊपर है। अब meditation में हम एक यूनिवर्सल माइंड के साथ कनेक्ट होने लगे। And for me that was a very profound experience, because जो मैं जानती भी नहीं थी वो इन्फॉर्मेशन, वो फीलिंग्स मुझे मेरे अंदर मैं, मैंने फील करना शुरू किया।
या एट द एंड हर एक मेडिटेटर बाहर जो ढूंढ रहा है उसको छोड़कर अंदर जाता ही है। अब क्या-क्या माध्यम है, ऑब्वियसली स्वाध्याय, रीडिंग बुक्स, क्योंकि आप रियलाइज़ करते हैं इतने इतने, मतलब pmc hindi पर भी आप पूरे you can see so many different books. आप ये जानेंगे ना ही केवल जो यहाँ पे हो रहा है, थॉट्स में क्या हो रहा है, इमोशंस के इतने सारे बुक्स हैं, astral travel, third eye, Akashic records, हर एक spiritual science, अ, जो कॉन्सेप्ट है उसके साथ आप ओपन अप हो जाते हैं। और वो कोई रैंडम कॉन्सेप्ट नहीं है, बिग बैंग जैसे बाहर नहीं है, ये आपके अंदर हो रहा है, ये बिग बैंग अंदर वाली बिग बैंग है। और हर एक पर्सन जब इतनी गहराई से एक एक टॉपिक को जानता है, वो अपने आप को और गहराई से जानता है। तो basically those mini enlightenments are satori moments. तो सटोरी मोमेंट्स हर एक पर्सन को होता है, जब वो पढ़ रहा होता है वो जानता है वो जो पढ़ रहा है, वो एक, अम, वो जो लाइफ में एक्सपीरियंस कर रहा है, जब वो बुक खोलता है उसी समय पे जो वो जानना चाहता था, जो सुनना चाहता था, वो सामने है। अम, जो लोगों से मिलता है वो हर एक पर्सन में अपना रिफ्लेक्शन देखता है। अगर उसको गुस्सा आ रहा है, वो ऑपोजिट पर्सन में जो, जो इमोशंस वो नहीं एक्सेप्ट करना चाहता उसको बाहर में दिखता है। अम, लोगों से मिलते हुए हर एक पर्सन में अपने आप को ढूंढता है। तो हर एक पर्सन जो spirituality में आता है वो एक, एक इनर ट्रांसफॉर्मेशन, एक लेवल नहीं, दो लेवल नहीं, ऐसा नहीं है कि आप दस साल dhyan कर लो तो बस हो गया, बस आपका पीएचडी लेवल में पहुंच गए, बस इसके बाद और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आप पच्चीस साल क्यों ना हो, तीस साल क्यों ना हो, चालीस साल क्यों ना हो, Patriji has till last breath he has read and read and read. Thinking and destiny की जो किताब है पत्री सर ने, वो हज़ार पेज की बुक है वो, और हर एक दिन एक पूरे साल उन्होंने थिंकिंग एंड डेस्टिनी से ही मैसेजेस निकाल निकाल के हम सभी को, अ, शेयर किया है। तो ऐसा नहीं है कि वो रुक जाता है, there is Anant to explore, अनंत जन्मों तक हम एक्सप्लोर करते रहेंगे। Uh, it's creation, we are that and there is nothing different. जब हम एक दूसरे के बीच में, that is the second stage, right, हम किसी और को अपने से दूर नहीं देखते।
धीरे धीरे दैट्स दैट्स व्हेन एक पॉइंट पर हम आते हैं तीसरी स्थिति पर। वो ऐसी स्थिति है जहाँ पे आप जानते हैं, जैसे अल्फ़ा स्टेट है जहाँ पे आप जानते हैं कि आप एक आत्मा हैं, और ओमेगा स्थिति यानी उसके नेक्स्ट स्टेप, जैसे एक छलांग लेते हैं, वो छलांग क्या है कि हम सभी एक हैं। वसुधैव कुटुंबकम को जब हम एक्चुअली हम शब्दों में देखते हैं, उसको इन एक्शन लेकर आते हैं, और ये ऊपर जाके नहीं होता है, वो यहाँ पर ही होता है। और ऐसा नहीं है कि एक ही समय में वो आपको एक्सपीरियंस होगा। हर मोमेंट में जब जब आप ड्यूअलिटी को देखते हैं, वो धीरे धीरे वननेस में आएगा। हम जिधर यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट में रहते हैं, हम क्योंकि हम ध्यान करते हैं, अपनी ऊर्जा बढ़ाते हैं, हम डेली अपने आप को अपने आप से जुड़ते हैं, हम फाइनली उस स्थिति में बार बार पहुंचते हैं जहां आप और मैं एक हैं। हम सभी ग्रुप कॉन्शियसनेस हैं, हम एक हायर पर्पस के लिए काम करते हैं। तो हर बार जब भी एक ड्यूअलिटी मन में आए, उसको स्विच करके एक हायर स्थिति में जीना, एक हायर माइंड में जीना, जहाँ पे हम सभी एक हैं। तो हर एक पिरामिड मास्टर, हर एक हर एक मेडिटेटर इस स्थिति में आता ही है। और Enlightenment प्रॉपर के बाद Enlightenment के थर्ड स्टेज पर जब हम पहुंचते हैं, हर एक हर एक मेडिटेटर इस स्थिति में पहुंचता है और अपने आप को भगवान से दूर महसूस ना करते हुए। मैंने पर्सनली ये देखा है, जब मैं म्यूज़िक प्रैक्टिस करती थी पहले, ध्यान से पहले मैं म्यूज़िक प्रैक्टिस करती थी, क्योंकि भगवानों को, इन इन भगवानों के नाम बोलते हुए, गाते हुए, गाने को गाने जैसे करना। उसके बाद मैं इसी स्थिति में अगर मैं बोलूँ, even I have cross so many different stages within music itself, कि उसके बाद पहले क्योंकि मैं ध्यान में आई, मैंने ये एक्सपीरियंस किया कि उन शब्दों के पीछे ऊर्जा है, बस इतना। तो जब मैं गाती हूँ उसमें ऊर्जा है। फिर धीरे धीरे अब इस स्थिति में आ गई हूँ कि जब मैं गाती हूँ, मैं उस जो जो गुरु है, जो भगवान है, उस उनके ऊर्जा में मैं हूँ, और साथ में जिन्होंने लिखा है उसकी उनकी ऊर्जा भी है साथ में, और मैं वो बन के, वी आर ऑल वन जब हम कहते हैं, मैं और वो राइटर, मैं और वो भगवान अलग नहीं है, हम ही वो हैं। तो ऐसे अनेक अनुभव हुए हैं जहाँ पे मैं कबीर को ही में ही एक होकर गाना गा रही हूँ, मैं त्यागराजा को एक्सपीरियंस करते हुए ही मैं गाना गा रही हूँ, राम बनते हुए मैंने गाना गा रही हूँ। तो दो चीज़ों में एक, दो चीज़ों को अलग ना करते हुए एक में जीना, अब ये स्थिति भी आनंदित है। ऐसा नहीं है कि आनंद से केवल इस थर्ड स्टेज में मिलेगा, हर एक स्थिति में जो सटोरी मोमेंट्स है, तो जब मैं वो स्थिति जो है, जैसे मैं गा रही हूँ, आता है ड्यूअलिटी, लेकिन जब आप हायर माइंड को चुनते हो, आप वापस से आप वो स्विच हो जाता है और आप एक हो जाते हो उस भगवान के साथ, और जो भगवान कह रहे हैं आप ही वो बन जाते हो।
एंड हर एक मेडिटेटर इसको एक्सपीरियंस करेगा ही करेगा।
आशी, मेरा एक्सपीरियंस Enlightenment का, जैसे आपने बोला द हायर माइंड है, जब मैंने पहली बारी इन माई सेकंड स्टेज जब मैंने ध्यान करना शुरू किया ना, I realise that okay there is so much that is yet to be explored. And जब मुझे ये अदृश्य दुनिया, द अनसीन वर्ल्ड्स के प्रति मेरी जागरूकता और बढ़ने लगी कि मैं सिर्फ ये पर्सनल, ये दिस पर्सनल बीइंग जिसके साथ जो भी लाइफ में जो भी घटनाएँ घट रही है वो नहीं हूँ, एक इम्पर्सनल सेल्फ भी है, एक ग्रैंडर सेल्फ भी है जो हर एक चीज़ को बहुत बारीकी से प्लान कर रहा है। And in my the third stage जब, जब ये स्विच अगर मैं बोलूँ तो इन माई लाइफ जब कार्लोस कैस्टनेडा का ब-, मैंने एक बुक पढ़ा था the fire from within, and this was 2016, Patri sir के साथ हम महायोग ध्यान को, um, आई थिंक 2017 में, uh, पहला महायोग ध्यान कुंभ हो रहा था और ऋषिकेश में पत्री सर बैठे थे। एंड आई स्टिल रिमेंबर नदी बह रही थी and, uh, sir was sitting alone under the sun. And ऐसे कभी नहीं होता कि सर ऐसे खाली बैठे हुए हैं, बट भागा दौड़ी में सडनली सर ने मुझे पकड़ा और मुझे कहा व्हाट्स हैपनिंग, जैसे सर यूजली पूछते हैं व्हाट्स हैपनिंग, एंड उनकी तरफ देखा एंड सर मुझे केवल प्रकाश ही प्रकाश की तरह दिखे। एंड इतनी बारी जब भी पहले इस पत्री सर ने उसके पहले मुझे प्रश्न पूछे थे, I always had so many question. मुझे हर वक्त ऐसे डाउट रहता था कर्म सिद्धांत के प्रति या जानने के लिए कि क्यों आए हैं आखिर, क्यों अगर हमें दर्द हो, होना ही है, अनुभव करना ही है तो बार बार ही क्यों आते हैं, ख़त्म कब होगा। पर जब patriji ने उस दिन मुझे वो क्वेश्चन पूछा था suddenly, and this was the time जब मैं वो कार्लोस कैस्टनेडा वाला बुक पढ़ रही थी, आई अंडरस्टूड सडनली। मुझे ये नहीं सब, मैं अगर उसको शब्दों में बयां करने की कोशिश करूँ तो मे बी मैं ना कर पाऊँ, but in that moment suddenly मेरे अंदर कोई प्रश्न नहीं था, कोई इच्छा नहीं थी जानने की। जो उन्होंने मुझसे पूछा था, बस मैं देख के उनको बोल रही थी all is well sir, everything is amazing. And तब से लास्ट दिन, लास्ट टाइम तक जब भी पत्री सर से व्हाट्स हैपनिंग इज, जब हम एक दूसरे से ये क्वेश्चन पूछते थे व्हाट्स हैपनिंग व्हाट्स हैपनिंग, तो एक ही रहता था एवरीथिंग इज हैपनिंग. तो मेरा रियलाइजेशन जो द Enlightenment वाला रहा है वो ये है टू रियलाइज दैट हर एक चीज़ जो जीवन में हो रहा है, जो आसपास घटित हो रहा है, जो ब्रह्मांड के स्तर पर, जो हम अभी आज की डेट पर इतने सारे वॉर्स के बारे में बात कर रहे हैं, हम बा-, हम सडनली मैनकाइंड रियलाइज़ कर रहा है कि हम मार्स में भी जा सकते हैं, जुपिटर में भी हम भेज रहे हैं, ब्लैक होल में हमारे प्रोब्स जा रहे हैं जानने के लिए कि एक्चुअली होता क्या है starting the beginning of the universe पर। तो हर एक चीज़ जो यूनिवर्स में हो रही है, जो ब्रह्मांड में हो रही है, जो दुनिया में हो रही है, जो सोसाइटी में हो रही है, जो घर पर हो रही है, जो मेरे एनवायरनमेंट में हो रही है, मेरे साथ हो रही है, actually is all interconnected to me, that one speck कि जो मैं चूज़ करती हूँ अपने चॉइसेस में, अपने बिलीफ सिस्टम्स में, अपने एक्शंस में, अपने रिएक्शंस में, अपने भावनाओं में, अपने विचारों में, हर एक चीज़ जो मैं चुनती हूँ actually is affecting everything else. ये जो फीलिंग है ऑफ इंटरकनेक्टेडनेस, ये फीलिंग पैदा करने की ज़रूरत नहीं है। ये एक नोइंगनेस है, एक बीइंगनेस है कि जो भी मैं हूँ अभी यहाँ पर, जो भी यहाँ पर चल रहा है आसपास, everything is linked to everything else. तो मेरा कर्तव्य क्या है, मैं इस पल में मुझे क्या चुनना चाहिए? जो आपने कहा एक हायर माइंड, क्या मैं अपने आप को एक लोअर माइंड की स्थिति में, हाँ सब कुछ ऐसा ही है, इसको ऐसे ही होना चाहिए, अगर मैं वैसे देखूं या मैं चो-, सोचूं कि हर पल एक अपॉर्चुनिटी है मेरे लिए कुछ नया करने के लिए, कुछ सीखने के लिए, कुछ समझने के लिए, कुछ स्प्रेड करने के लिए, कुछ शेयर करने के लिए, ये सारी चीज़ें एक्चुअली हर वक्त हर पल जब वो एक हायर माइंड स्थिति में मैं एक चॉइस के माध्यम से जीती हूँ तो ब्रह्मांड में भी वो एक्सपेंशन हो रहा है। And for me, enlightenment is that feeling, that knowingness कि for me, जो पत्री सर से मैंने जो सीखा है, Enlightenment बहुत बड़ी-बड़ी बातें, किसी आत्मबोध की प्राप्ति कर कर हज़ार लोगों को, लाखों लोगों को एक स्टेज पे बैठकर प्रवचन देना नहीं है। आप जिस पल में, जिस कार्य में पूर्ण तरीके से लीन होकर एंजॉय करते हुए एक हायर माइंड स्थिति में, एक नोइंगनेस से जी रहे हैं कि आप जो यहाँ पर कर रहे हैं पूरे ब्रह्मांड में ये, ये कंपन, ये वाइब्रेशन स्प्रेड हो रहा है, that is enlightenment. So enlightenment कोई स्थिति प्राप्त करने वाली चीज़ नहीं है। Enlightenment हर पल हर क्षण आपके लिए एक कॉन्शियस एवोल्यूशन का एक माध्यम है, एक प्रोसेस है जहाँ पर आप अपने आप को पूर्ण तरीके से एक्सप्लोर कर रहे हैं। आपकी हर एक कला को, आपकी हर एक टैलेंट को, आपकी हर एक विचारधारणा जो क्रिएट करना चाहती है कुछ चीज़ आपके माध्यम से जो कुछ आना है, जो, जो क्रिएशन आनी है इस ब्रह्मांड में आपके माध्यम से, वो आप पूर्ण तरीके से एंजॉय होते हुए कर रहे हो। या इस एंजॉयमेंट में गुस्सा भी आता है, फ्रस्ट्रेशन भी हो सकता है, अम, एक्स-, एक्सिलरेटेड हैप्पीनेस भी हो सकता है, एक, अ, पैशन भी हो सकता है, कहीं ना कहीं पे एक डिससेटिस्फैक्शन भी हो सकता है। बट ये सारी चीज़ें कंबाइन करके, ये जो फीलिंग्स है, इमोशंस है हमारी आत्मा की, ये हमें उस अल्टीमेट Enlightenment की एक्सपेंशन State को एक्सपीरियंस करने के लिए है कि जो भी आपके जीवन में अब अभी जो भी हो रहा है आपने खुद चुना है। ये नहीं है कि किसी और ने आपके जीवन में चुन के लिख के दिया है कि कोई आके उन्होंने बताया कि तुमने पास्ट में ऐसे किया था ना, इसीलिए तुम्हें अभी ऐसे हो रहा है।
यस
आपने चुना है, ये चुनौती को आपने खुद चुनकर आप इस जीवन में आप क्या करना चाहते हैं, ये आपके ऊपर वो चॉइस है। तो enlightenment essentially is a choice, हर वक्त चुनने के लिए कि आप अपने लिमिटेड लोअर माइंड से काम करना चाहते हैं या आप अपने एक्सपैंडेड हायर माइंड के साथ काम करना चाहते हैं।
यस, एंड, uh, यही ना जानना कि केवल हम ही हैं, हम आत्मा हैं तो बस हम ही हैं, अलग-अलग बीइंग्स हैं, हर एक, हर एक गैलेक्सी में, हर एक डायमेंशन में। तो जब ब्रिंगर्स ऑफ द डॉन पढ़ा था बारबरा मार्सिनियाक का, तो मेरे लाइफ में एक हाईएस्ट थॉट प्रोसेस मेरा, मैं बोल सकती हूँ हायर माइंड ही नहीं, हायर हाईएस्ट लर्निंग हुआ कि केवल हम एज ह्यूमंस ही नहीं हैं, there are many species, many civilizations जो एग्जिस्ट करते हैं, हमारे आसपास एग्जिस्ट करते हैं और हमें सपोर्ट और गाइड करने के लिए हमेशा रहते हैं। तो येस, डेफिनेटली ये जानना कि आप और मेरे में कोई फ़र्क नहीं है, we are all one, but we are all one केवल ह्यूमंस में ही नहीं, हर एक स्पीशीज़ में, अम, हम स्पीशीज़ से हम जुड़े हुए हैं, हर एक स्पीशीज़ से हम जुड़े हुए हैं। तो अलग-अलग बीइंग्स हैं, सीरियंस, लिरियंस, एंड्रोमेडन्स, कितने सारे लोग हैं जो लाइट लैंग्वेज बात करते हैं, like Judy Satori actually light language में बात करती हैं, जो दूसरे डायमेंशंस में जो हो रहा है वो एक्चुअली यहाँ पर लेकर आके अपने शब्दों के द्वारा एक अलग ही लाइट के लैंग्वेज में बात करती है। तो is so much to be explored. जब हम बोलते हैं हम एक हैं, हर एक चीज़ के साथ एक है, तो अगर हम एक लॉजिकल माइंड अप्लाई करें कि अरे ये कैसे संभव हो सकता है, देन वो, वो सही नहीं है। हम अगर पढ़ते हैं, उसको देखते हैं, अगर एनर्जेटिकली कनेक्ट करते हैं, आप देखेंगे ये सच है। तो हर एक बीइंग के साथ कनेक्ट करना बहुत ज़रूरी है। और अगर आप ट्रूली इनर गाइडेंस लें, कनेक्ट करना चाहें, आप ज़रूर कनेक्ट कर सकते हैं। And they always have a message for us. केवल मैं ही हूँ हाईएस्ट रेस, हम ह्यूमंस हैं, हम जैसा और कोई नहीं है, नहीं, ये असत्य है। इतने सारे बुक्स है प्रूव करने के लिए। So there are in many masters, many concepts like channeling, जहाँ पे आप उन हायर मास्टर्स को एक्चुअली चैनल कर सकते हैं, एंड वी विल कवर उसको आगे आगे के एपिसोड्स में। तो आपको क्या लगता है, क्या Enlightenment भगवानों के लिए ही है या हम सभी के लिए भी है? कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप आगे क्या टॉपिक्स चाहते हैं कि हम कवर करें, उसे भी आप कमेंट में लिख के ज़रूर बताएं। हम फिर मिलेंगे अगले एपिसोड में Kya Khayaal Hai. Thank you.